अब देखते हैं हम एप्लीकेशन ऑफ डेरिवेटिव का नेक्स्ट टॉपिक है जिसका नाम है tangents and normal. देखिए जब हमने डेरिवेटिव पढ़ा था काफ़ी लेंदी चैप्टर भी था, कई बार तो पढ़ते पढ़ते ऐसा लगता था कि ये इतना सारा हम Differentiation जो सीख रहे हैं वो वास्तव में हम सीख किस लिए रहे, और हम वहाँ पर डिस्कशन भी करते थे कि इसकी एप्लीकेशन बहुत सारी है और हम करते भी आ रहे हैं एप्लीकेशन, है ना। सबसे पहले हमने मीन वैल्यू थ्योरम देखा, ये भी डेरिवेटिव की एक एप्लीकेशन है। इसके बाद में rate of change of quantity देखा, वो भी एप्लीकेशन ऑफ डेरिवेटिव का पार्ट है। इसके बाद में हमने फंक्शन देखा कि वो कौन सा फंक्शन इस पर्टिकुलर इंटरवल में इंक्रीजिंग फंक्शन है या डिक्रीजिंग फंक्शन है, विदाउट ग्राफ हम पहचान सकते हैं। इसके बाद में हमें देखना है कि tangents and normal, tangents and normal को फाइंड आउट करने के लिए एप्लीकेशन डेरिवेटिव का की एप्लीकेशन कैसे हम यहाँ पर यूज कर सकते हैं, नॉर्मल्स, ठीक है। तो मेरे ख्याल से ये कोई ऐसा फर्स्ट टाइम तो सुना नहीं टेंजेंट का नाम, कहाँ पर सुना था? टेंथ क्लास में सबसे पहले सुना था हमने नाम, है ना। फिर उसके बाद में इलेवेंथ क्लास में स्ट्रेट लाइन एक चैप्टर था, वहाँ पर हमने टेंजेंट की बात की थी, लेकिन उसमें और इसमें बहुत ज़्यादा चेंज है। कैसे? वहाँ पर हमने डेरिवेटिव की कहीं पर भी बात नहीं की थी और यहाँ पर हमें टेंजेंट निकालना है Differentiation के साथ में, ठीक है ना। Differentiation की एप्लीकेशन के द्वारा कैसे हम टेंजेंट की इक्वेशन निकाल सकते हैं, ये बातें हमें यहाँ पर देखना है। नॉर्मल की कैसे हम डेरिवेटिव के आ, को यूज करके नॉर्मल की इक्वेशन फाइंड आउट कर सकते हैं, ये सारी बातें यहाँ पर देखना है। बड़ा इंटरेस्टिंग है, प्रॉपर तरीके से पढ़ेंगे तो सारी बातें समझ में आएंगी और बिल्कुल सिंपल है, ठीक है। सबसे पहले तो हम ये देखते हैं कि वास्तव में टेंजेंट होता क्या है, जनरल वे में अगर बोला जाए तो। तो मेरे ख्याल से टेंथ क्लास में तो हमने सर्कल से रिलेटेड इसको समझा था, ठीक है ना। अगर मान लिया जाए कि कोई सर्कल है ये, और सर्कल के कोई अगर स्ट्रेट लाइन सर्कल के एक पॉइंट पर इंटरसेक्ट करे, इंटरसेक्ट ही बोलते हैं हम, ठीक है। देखिए ये जो मैंने लाइन खींची है कितने पॉइंट पर टच कर रही है या इंटरसेक्ट कर रही है, एक पॉइंट ये हो गया, एक पॉइंट ये हो गया, तो ये क्या हो रही है, दो पॉइंट पर इंटरसेक्ट हो रही है। अगर कोई लाइन स्ट्रेट लाइन है और वो अगर केवल एक पॉइंट पर इंटरसेक्ट करे, देखिए एक ही पॉइंट पर इंटरसेक्ट हो रही, तो क्या होगा, इसको क्या बोला जाएगा, टेंजेंट बोला जाएगा, और इसको क्या बोला जाएगा, सेकेंट बोला जाएगा। टेंथ क्लास में हमने पढ़ा था, ठीक है। अब क्वेश्चन यहाँ पर ये उठता है कि सर्कल है तो सर्कल में कितने टेंजेंट हो सकते हैं, सर्कल में कितने टेंजेंट हो सकते हैं। तो सर्कल में तो पहले तो ये देखिए कि कितने पॉइंट मिलके ये सर्कल बना है।
तो हमें मालूम है कि सर्कल की डेफिनेशन ही हमने पढ़ी थी कि जो सर्कल है वो इनफाइनाइट नंबर ऑफ पॉइंट से बना हुआ है। सर्कल की डेफिनेशन ही है कि infinite number of point which are equal in a plane which are equal distance from a fix point. मतलब इस पॉइंट से सारे पॉइंट, इसके जो सरकमफ्रेंस के सारे पॉइंट है वो क्या है, इक्वल डिस्टेंस पर है। तो हमें मालूम है कि सर्कल में इनफाइनाइट नंबर ऑफ पॉइंट है, इसका मतलब इसके टेंजेंट कितने बनेंगे, इनफाइनाइट नंबर ऑफ टेंजेंट बनेंगे, ठीक है। यहाँ पर भी एक टेंजेंट बनेगा, इस पॉइंट पर देखेंगे तो यहाँ पर भी बनेगा, यहाँ पर भी बनेगा, ऐसे इनफाइनाइट नंबर ऑफ टेंजेंट बनेंगे। लेकिन अगर किसी पर्टिकुलर पॉइंट पर, एक ही पॉइंट पर अगर देखा जाए तो केवल एक ही टेंजेंट होगा। इसके अलावा आप कहीं पर भी अगर इस पॉइंट पर दूसरा टेंजेंट बनाने की कोशिश करेंगे तो वो दो पॉइंट पर इंटरसेक्ट हो जाएगा, ठीक है। ओवरऑल हम अभी यहाँ पर एक चीज़ नहीं सीखना चाह रहे, तो टेंथ क्लास की बातें हो रही है। हमें ओवरऑल यहाँ पर Differentiation में क्या आ, कैसे टेंजेंट को फाइंड करना है Differentiation का यूज करके। तो y is equal to function of x दिया हुआ रहेगा, कोई ज़रूरी नहीं कि वो सर्कल दिया हो, हो सकता है कि सर्कल दिया हो या कोई भी किसी भी टाइप का कोई करो यहाँ पर दिया जा सकता था, ठीक है। मान लिया जाए कि हमारे पास में कोई एक कर्व दिया हुआ है, y is equal to function of x एक कर्व दिया हुआ है और इस पर टेंजेंट हमें फाइंड करना है, इक्वेशन ऑफ टेंजेंट फाइंड करना है, ठीक है। कहने का मतलब इक्वेशन ऑफ टेंजेंट का मतलब इस पॉइंट पर जो लाइन मैंने एक स्ट्रेट लाइन ड्रा की है, इस स्ट्रेट लाइन की इक्वेशन क्या होगी ये हमें पूरे चैप्टर में पढ़ना है, ठीक है। टेंजेंट की बात कर रहे हैं, फिर नॉर्मल की भी समझेंगे हम, सेम बातें नॉर्मल के साथ में भी होगी। अब सिंपल सी बात है कि ये जो कर्व है, इस कर्व पर तो कई सारे टेंजेंट हो गए, तो कौन से टेंजेंट की बात कर रहे हैं? तो एक कोई पर्टिकुलर पॉइंट दिया जाएगा कि इस पॉइंट पर टेंजेंट की इक्वेशन क्या होगी। तो पॉइंट मान लिया जाए कि ये पॉइंट P है और जिसके कोऑर्डिनेट एक्स वन वाई वन है, ठीक है, एक्स वन वाई वन है, और यहाँ पर जो टेंजेंट बनेगा इसकी हमें इक्वेशन यहाँ पर फाइंड करना होगा। इस पॉइंट पर बोला जाएगा तो यहाँ पर भी एक टेंजेंट बनेगा, यहाँ पर भी हम इक्वेशन फाइंड कर सकते हैं, और वो कैसे करेंगे हम बाद में देखेंगे, ठीक है। ओवरऑल टेंजेंट किसको बोला जाता है ये बातें तो हमारे बात क्लियर हो गई। अब इसकी इक्वेशन को फाइंड करने के लिए थोड़ा सा हमें स्लोप को भी समझना होगा कि स्लोप क्या होता है, ठीक है, या जिसको ग्रेडियंट बोला जाता है। क्या बोला जाता है? स्लोप, या जिसको ग्रेडियंट बोला जाता है, ग्रेडियंट, ग्रेडियंट, ठीक है, ग्रेडियंट ऑफ अ लाइन या स्लोप ऑफ अ लाइन। तो ये दो बातें हमें यहाँ पर समझना होगा। पहले तो थोड़ा सा शॉर्ट में हम स्लोप को समझ लेते हैं, फिर डेफिनेशन भी हम यहाँ लिखेंगे और उससे समझेंगे, और फिर इसका जो फार्मूला है फार्मूले को भी हम डिराइव करेंगे। देखिए फार्मूला डिराइव करने का मतलब थोड़ी सी आपकी हैबिट होना चाहिए। जो फार्मूले जनरेट होते हैं ना, वो फार्मूले वास्तव में निकल के कैसे आते हैं, ये बातें थोड़ी सी ज़रूर अटपटी सी लगती है और बच्चे उसको स्किप भी करना चाहते हैं। हमें क्या लेना देना यार, फार्मूला कैसे बना, हमारे तो एग्जाम में डायरेक्ट क्वेश्चन आएगा, बस फार्मूला अप्लाई करना है और काम आगे बढ़ाना है, ठीक है ना। लेकिन ऐसा नहीं है कि जो फार्मूला है, फार्मूले का वास्तविक अगर डेरिवेशन हमें मालूम है तो एक कॉन्फिडेंस रहता है। बार बार भी बोलता हूँ मैं ये बातें। तो इसका हम फार्मूला डेराइव करेंगे, फिर उसके बाद में आ, पूरा बेसिक कंप्लीट होने के बाद में इसकी प्रॉपर्टीज देखेंगे और बेसिक कंप्लीट होने के बाद में एक्सरसाइज देखेंगे। हम एन सी ई आर टी के पहले सारे क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे, एक एक करके आपको भी देखना है इसको, फिर प्रैक्टिस करना है उसकी, फिर उसके बाद में कुछ एडवांस लेवल के क्वेश्चन करेंगे हम, एडिशनल एक्सरसाइज, ठीक है। तो वहाँ पर देखेंगे, पूरा चैप्टर अपना कंप्लीट होगा और थोड़ा इंटरेस्ट लेके पढ़ना है इसको, ठीक है। क्यों? क्योंकि एप्लीकेशन यहाँ पर ख़त्म नहीं होती है। जैसा कि मैंने बताया कि अभी इसके बाद में भी हम पढ़ेंगे अप्रॉक्सीमेशन ये पढ़ेंगे, ठीक है। उसके बाद में मैक्सिमा एंड मिनिमा पढ़ेंगे। और वास्तविक देखा जाए तो केवल एप्लीकेशन डेरिवेटिव की यहाँ पर ख़त्म नहीं होती है। जब हम कॉलेज लेवल में पढ़ेंगे, इंजीनियरिंग करेंगे या बी एस सी वगैरह करेंगे या डिग्री कोर्स कोई भी करेंगे, तो वहाँ पर और भी आपको एप्लीकेशन पढ़ने का मौका मिलेगा, ठीक है। डेरिवेटिव की खास करके बता रहा हूँ मैं। और इंजीनियरिंग करेंगे वहाँ पर तो पूरी डेरिवेटिव और इंटीग्रेशन की एप्लीकेशन काफ़ी कुछ यूज़ करना होगा, ठीक है। वो तो बात की बातें हैं, अभी जो है हमारे पास में उसकी बात करते हैं हम। पहले तो टेंजेंट मान लिया जाए कि हमारे पास में कोई कार्टेशियन प्लेन है, मैं कार्टेशियन प्लेन बना देता हूँ, एक्स वाई एक्सिस बना देता हूँ, ये एक्स एक्सिस हो गई और ये एक्स डैश, और इसी टाइप से यहाँ पर वाई हो गया और ये क्या हो गया वाई डैश, और इंटरसेक्टिंग पॉइंट क्या हो गया इसका ओरिजिन हो गया, ठीक है। सपोज करें कि हमारे पास में कोई कर्व है और इस प्रकार से कोई कर्व यहाँ पर मैंने बना दिया, ठीक है। जब कर्व है तो कोई फंक्शन भी होगा, y is equal to क्या होगा, फंक्शन ऑफ एक्स होगा। अब हमें क्या करना है, इस कर्व पर कोई मैं एक टेंजेंट बना देता हूँ, और टेंजेंट कहाँ पर बना रहा है, किसी एक पर्टिकुलर पॉइंट पर। सपोज करें कि यहाँ पर मैंने क्या किया, एक पॉइंट ले लिया जहां पर हमें टेंजेंट की इक्वेशन फाइंड करना है, क्लियर। अब इसका नाम भी दे देता हूं मैं P, और जो कि इसके कोऑर्डिनेट क्या है एक्स not और why not, यहाँ के क्या है कोऑर्डिनेट है, क्लियर। इससे जो टेंजेंट जा रहा है वो इस प्रकार से एक स्ट्रेट लाइन है जो कि ये क्या है टेंजेंट होगी, और इस पॉइंट पर क्या करेंगे ये टच करेंगे, किस पॉइंट पर, P point पर टच कर रहे हैं, क्लियर। इसी लाइन पर और कोई पॉइंट है हमारे पास में, सपोज करें कि यहाँ पर कोई पॉइंट है जिसका नाम Q है और उसके कोऑर्डिनेट क्या है x कामा वाई कोऑर्डिनेट है, ठीक है। ये जो स्ट्रेट लाइन है एक्स एक्सिस के साथ में पॉजिटिव डायरेक्शन में, पॉजिटिव डायरेक्शन जानते हैं ना, कार्टेशियन प्लेन है, एक्स एक्सिस के साथ में जो एंगल बनाएगा उसको क्या बोला जाएगा, इस डायरेक्शन में एंगल बनाएगा। जैसे मान लिया जाए ये यहाँ पर ये जो एंगल बन रहा इसको क्या बोला जाएगा, पॉजिटिव डायरेक्शन में एंगल बनाएगा। अगर नेगेटिव डायरेक्शन मतलब इधर की ओर ये क्या होती है, नेगेटिव डायरेक्शन होती है, ठीक है। Clockwise negative direction, anti clockwise positive direction. तो ये पॉजिटिव डायरेक्शन में सपोज करें कि ये कितना थीटा डिग्री का एंगल बना रही है, अगर इसी डायग्राम को मैं अगर आगे बढ़ाऊँ तो ध्यान देना इधर, इस पर मैं अगर एक्स एक्सिस पर परपेंडिकुलर डाल रहा हूँ तो P x naught y naught है ना, तो यहाँ के कोऑर्डिनेट क्या हो जाएंगे, एक्स not हो जाएंगे। और इसी को आगे बढ़ा रहा हूँ मैं, ये यहाँ पर आगे बढ़ा दिया, और यहाँ से अगर मैं परपेंडिकुलर डालूंगा तो ये क्या हो जाएगा, एक्स हो जाएगा। इन्हीं पॉइंट से अगर वाई एक्सिस पर परपेंडिकुलर हमने परपेंडिकुलर डाला तो ये क्या हो जाएगा, why not. और ऐसे ही इस पॉइंट से परपेंडिकुलर डालेंगे तो ये क्या हो जाएगा, वाई वाई हो जाएगा। ठीक, इसको भी मैं आगे बढ़ा रहा हूँ तो आप देखेंगे कि यहाँ पर क्या हो रहा है, एक राइट एंगल ट्रायंगल बनते हुए नजर आ रहा है। देखिए क्या बन रहा, राइट एंगल ट्रायंगल बनते हुए नजर आ रहा। अगर आप इस लाइन को ध्यान देना इधर, इस लाइन को अगर देखते हैं, इसका नाम मैं एम दे देता हूँ, इस लाइन को अगर देखते हैं तो ऐसी ये लाइन दिखाई दे रही है, कौन सी, पी एम लाइन। और एक्स एक्सिस की अगर बात करेंगे तो एक्स एक्सिस ये है, और ये जो टेंजेंट है ये ऐसा क्रॉस हो रहा है, ये देखिए ये ऐसा क्रॉस हो रहा, और यहाँ पर एक्स एक्सिस के साथ में कितने डिग्री का एंगल बना रहा, थीटा डिग्री का एंगल बना रहा। तो क्लियर सी बात है कि ये वाला भी क्या होगा, थीटा डिग्री का एंगल बनेगा। ये एंगल थीटा, तो ये भी एंगल क्या हो जाएगा, थीटा हो जाएगा, करस्पॉन्डिंग एंगल हो जाएंगे। कहने का मतलब ये एंगल थीटा है तो ये वाला भी थीटा एंगल क्या हो जाएगा, थीटा हो जाएगा। ठीक, अच्छा यहां से लेके यहां तक का डिस्टेंस कितना है, एक्स कोऑर्डिनेट है तो एक्स है, यहां से लेके यहां तक का डिस्टेंस कितना है, एक्स not है। अगर मैं इसमें से इसको माइनस कर दूं, ठीक है, डेरिवेशन है भाई, फार्मूले का डेरिवेशन है, थोड़ा सा कई बच्चे क्या है डेरिवेशन से कतराते हैं, लेकिन मैं आ, मेरा ये मानना होता है कि डेरिवेशन खास होता है। कोई भी चैप्टर अगर जो बेसिक होता है ना भाई, जब तक ये बातें हम नहीं समझेंगे तब तक चैप्टर की शुरुआत ही नहीं होती, होना चाहिए, मतलब ये मान के चलिए आप। थोड़ा सा टाइम जरूर लगता है, एक बार में समझ में नहीं आया तो दो बार देखो, लेकिन इसको जिद से देखो। जिद से देखने का मतलब ये होता है कि फार्मूले वास्तव में जो ज्योमेट्रिकल रिप्रेजेंटेशन होता है, जब तक ये बातें समझ में नहीं आएगी तब तक आप प्रैक्टिकली maths को नहीं ला पाएंगे, ठीक है ना। कई बच्चे क्या बोलते हैं कि सर ये तो रटने वाली बातें हैं कि फार्मूला लिया हमने, रट लिया, डायरेक्ट अप्लाई कर दिया, इससे क्या लेना देना है, ठीक है ना, ये तो एग्जाम में भी नहीं आता ना। लेकिन वो फार्मूला आपके पास में लाइफ टाइम कैसा याद रहेगा, या लाइफ टाइम तभी याद रहेगा जब हमने उसको उसका डेरिवेशन अगर वास्तव में किया है तो फार्मूला हमेशा लाइफ टाइम हमें याद रहने वाला है। देखना, ध्यान देना इधर, यहाँ से लेके यहाँ तक क्या है, एक्स हो गया, और यहाँ से लेके यहाँ तक क्या हो गया, एक्स not हो गया। तो मेरे ख्याल से इतना जो डिस्टेंस है क्या होगा, x minus x naught, x minus x naught. इसका मतलब ये और ये क्या है, पैरेलल है, तो एक्स माइनस एक्स not हो जाएगा। सेम ऐसे ही यहाँ तक का डिस्टेंस क्या हो जाएगा, ओरिजिन से वाई है, और ये कितना है, इतना why not, तो ये वाला डिस्टेंस कितना होगा, ये वाला डिस्टेंस कितना होगा, वाई माइनस why not, तो उतना ही तो ये भी है, वाई माइनस why not. अभी यहाँ पर देखिए, यहाँ पर हम बोल सकते हैं कि in triangle in triangle इन ट्रायंगल, कौन सा राइट एंगल ट्रायंगल बन रहा है यहाँ पर, P M Q, P M Q. इस पी एम क्यू की बात कर रहे हैं हम यहाँ। हमें मालूम है कि इसका जो परपेंडिकुलर है वह थीटा के सामने वाली साइड परपेंडिकुलर होगी, ये जो परपेंडिकुलर है वो कितना है, y minus why not, और बेस कितना है, x minus x not. तो tan theta is equal to क्या हो जाएगा, tan theta is equal to perpendicular divided by base, और परपेंडिकुलर डिवाइडेड बाय बेस मतलब y minus y naught divided by x minus x naught. तो जो टेन थीटा है इसी को क्या बोला जाता है, स्लोप बोला जाता है, और इसको कैसे जनरली डिनोट किया जाता है, यम से डिनोट किया जाता है। अगर हमारे पास में कोई प्रॉब्लम है और उसमें दो लाइन है, दो लाइन है तो दो लाइन अगर है तो दो स्लोप बनेंगे, और जब दो स्लोप बनेंगे तो जनरली इसको M one M two M three, जितनी भी लाइन रहेगी जितने भी स्लोप बनेंगे M one M two M three, ऐसे हम इसको डिनोट कर सकते हैं। क्लियर। अब कुल मिला के हमें अब अगर मालूम मान लिया जाए कि कोई भी अगर स्ट्रेट लाइन है, देखिए ध्यान देना इधर, कोई भी अगर स्ट्रेट लाइन है और इसका एक्स एक्सिस के साथ में पॉजिटिव डायरेक्शन में अगर हमें एंगल दिया हुआ है और हमसे पूछा जाएगा कि इसका स्लोप बताइए, तो मेरे ख्याल से स्लोप बताने में हमें कोई हेजिटेशन नहीं है ना, हेजिटेशन नहीं मतलब कोई प्रॉब्लम नहीं है। ठीक है, कैसे करेंगे हम, सपोज करें कि ये क्या है, पैंतालीस डिग्री का एंगल बन रहा है यहाँ पर एक्स एक्सिस के साथ में पॉजिटिव डायरेक्शन में, तो हम टेन फोर्टी फाइव डिग्री की वैल्यू निकाल लेंगे, और टेन फोर्टी फाइव डिग्री की वैल्यू क्या होती है, वन होती है, तो हम बोलेंगे स्लोप इसका जो इस लाइन का स्लोप होगा वो कितना होगा, वन होगा। अगर मान लिया जाए कि ये थर्टी डिग्री का एंगल है तो हम क्या करेंगे, m is equal to tan thirty degree और is equal to ये आ, हमने काय में किए थे इलेवेंथ क्लास में काफ़ी स्लोप निकाले हमने, है ना, तो ये क्या हो जाएगा tan one divided by root three, tan thirty degree one divided by root three हो जाएगा। क्लियर। तो इस प्रकार से हम इसका स्लोप निकाल सकते हैं। अब पहली बात तो स्लोप होता क्या है, ग्रेडियंट होता क्या है, ये बात समझ गए। पहली टेंजेंट क्या होता है ये बात समझ गए। टेंजेंट का मतलब ये हुआ कि कोई भी अगर कर्व दिया हुआ है, कर्व दिया है और किसी पॉइंट पर अगर हमें टेंजेंट बनाना है तो क्या करेंगे, उस उस पॉइंट पर उस कर्व को टच होते हुए जो स्ट्रेट लाइन जाएगी उसी को क्या बोला जाएगा, टेंजेंट बोला जाएगा। जो डेफिनेशन टेंथ क्लास में दी थी वही टेंजेंट की डेफिनेशन यहाँ पर भी रहेगी। टेंथ क्लास में हम आ, सर्कल बोला करते थे, सर्कल का टेंजेंट बोलता बोलते थे, यहाँ पर कर्व का टेंशन बोलेंगे, टेंजेंट बोलेंगे। क्यों? क्योंकि यहाँ पर ट्वेल्थ क्लास में टेंजेंट की कर्व की बात की जाएगी, y is equal to कोई भी फंक्शन दिया जाएगा। ओवरऑल अगर इसके टेंजेंट की डेफिनेशन की अगर बात करें, मैं टे, टेंजेंट उसको नॉर्मल को हटा देता हूँ, तो हम यहाँ पर बोल सकते हैं a tangent A tangent to a curve, to a curve, ये कर्व गिवन है हमें, है ना, तो इस कर्व के लिए टेंजेंट बात कर रहे हैं हम। To a curve is a line, is a line that that intersect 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 the intersect the curve in exactly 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 uh, one point one point. देखिए, a tangent to a curve is a line, line ही तो है ये, स्ट्रेट लाइन है ना, line that intersect intersect the curve is exactly one point. देखिए वन पॉइंट पर ही इसने क्या किया, इसको इंटरसेक्ट किया। अगर दो पॉइंट पर इंटरसेक्ट करेंगे तो सेकंड बोला जाता है उसको। अच्छा, अब इसके बाद में स्लोप है, तो स्लोप की डेफिनेशन क्या बनेगी? स्लोप जिसको ग्रेडियंट भी बोला जाता है, स्लोप ऑफ अ लाइन, तो ग्रेडियंट बोला जाता है, ये बात हमें मालूम होना चाहिए। कि क्या होगी इसकी डेफिनेशन? ट्रिग्नोमेट्रिकल क्या है, टेन है, ठीक है। ट्रिग्नोमेट्रिकल टेंजेंट किस एंगल पर निकालना हमें, एक्स एक्सिस के साथ में पॉजिटिव डायरेक्शन में जो एंगल बनेगा उसी को क्या बोला जाएगा, टेंजेंट, सॉरी उसी का टेन, टेन थीटा क्या हो जाएगा, टेंजेंट हो जाएगा। देखिए इसकी डेफिनेशन बनेगी, और ट्रिग्नोमेट्रिकल और trigonometrical trigonometrical tangent tangent of a angle of a angle, ठीक है, of a angle that that a line line makes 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 with the positive the positive direction of positive positive direction of direction direction of x axis of x axis x axis के साथ में पॉजिटिव डायरेक्शन में जो एंगल बनेगा, positive direction of x axis in anti clockwise anti clock clockwise, ठीक है। Sense sense is called is called tangent the slope the slope slope of a line, ठीक है। मेरे ख्याल से डेफिनेशन यहाँ पर क्लियर हो गई होगी। और ट्रिग्नोमेट्रिकल टेंजेंट, देखिए ट्रिग्नोमेट्रिकल टेंजेंट है of a angle of a angle that a line make with the positive direction of x axis. X axis के साथ में जो एंगल बन रहा है ना यहाँ पर पॉजिटिव डायरेक्शन में, वही क्या हो जाएगा इसका स्लोप हो जाएगा, ये जिसको क्या बोला जाता है, ग्रेडियंट भी बोला जाता है, ठीक है। अब इक्वेशन ऑफ टेंजेंट, ध्यान देना, इक्वेशन ऑफ टेंजेंट, यहाँ पर ध्यान देंगे m is equal to या tan theta is equal to क्या है हमारे पास में, m is equal to tan theta is equal to क्या है, y minus y naught divided by x minus x naught, या बोल सकते हैं हम m is equal to क्या है, y minus y naught divided by x minus x naught. देखिए x minus x not का क्रॉस मल्टीप्लिकेशन कर देता हूँ तो क्या हो जाएगा, y minus y naught is equal to m x minus x naught, ठीक है। ये क्या बन जाएगी, इक्वेशन ऑफ टेंजेंट बन जाएगी, ठीक है। और यही इसका फार्मूला बनेगा इक्वेशन ऑफ टेंजेंट का। हमें इक्वेशन ऑफ टेंजेंट निकालना है नेक्स्ट एक्सरसाइज में, तो क्या क्या रिक्वायरमेंट होगी, क्या क्या रिक्वायरमेंट होगी, m की वैल्यू, मतलब m की वैल्यू मतलब ये एंगल मालूम होना चाहिए आपको, ठीक है। अच्छा, दूसरी रिक्वायरमेंट क्या होगी, एक्स not और why not की वैल्यू। एक्स not और why not की वैल्यू क्या होगी, इसका मतलब जो पॉइंट है, जिस पॉइंट पर हमें टेंजेंट फाइंड करना होगा उस पॉइंट का नाम मालूम होना चाहिए, उसके कोऑर्डिनेट मालूम होना चाहिए, तभी हम यहाँ पर एक्स not और why not की वैल्यू निकालेंगे, ठीक है। जो इसका स्लोप होता है इसी को हम रिप्रेजेंट करते हैं, हमने देखा था Differentiation में, Differentiation की हमने डेफिनेशन भी इसी टाइप से दी थी, स्लोप से दी थी, और इसको क्या बोला जाता है, d y by d x बोला जाता है। कहने का मतलब d y by d x जो होगा वो क्या होगा, स्लोप होगा, या तो हम d y by d x से स्लोप निकालेंगे, या थीटा अगर गिवन है तो उससे भी हम स्लोप निकाल सकते हैं, और एक कोऑर्डिनेट हमें मालूम होना चाहिए, और कोऑर्डिनेट मालूम है और थीटा या d y by d x की वैल्यू मालूम है तो डायरेक्ट हम इसमें फार्मूले में वैल्यू रखेंगे और इसका टेंजेंट फाइंड कर लेंगे। क्लियर। हमें ये पता चल गया कि tangent sorry slope of tangent, slope of tangent क्या होता है, m is equal to y minus y naught divided by x minus x naught. अब नॉर्मल किसको बोला जाता है, इसके बाद में हमने क्या पढ़ा था, नॉर्मल। नॉर्मल तो नॉर्मल क्या होता है, जिस पॉइंट पर, जैसे अगर ये पॉइंट है, इस पॉइंट पर हमने क्या बनाया, ये टेंजेंट बनाया, बात क्लियर है, क्या बनाया, टेंजेंट। और इसी पॉइंट पर ये टेंजेंट के ऊपर अगर मैं परपेंडिकुलर एक लाइन ड्रा कर दूं, ये लाइन ड्रा कर दी, तो इस लाइन को क्या बोला जाएगा, नॉर्मल बोला जाएगा, ठीक है। फिर से और एक बार सपोज करें कि हमारे पास में कोई कर्व है और इस टाइप से कोई कर्व दिया हुआ है, इस लाइन पर, इस पॉइंट पर हमने क्या बनाया, टेंजेंट बनाया, जिस भी पॉइंट पर बोला जाएगा, ठीक है। तो इसी पॉइंट पर अगर ये जो लाइन है टेंजेंट है, टेंजेंट पर अगर परपेंडिकुलर डाल दिया जाए और एक लाइन को ड्रा कर दिया जाए, तो परपेंडिकुलर मतलब ये नाइन्टी डिग्री का एंगल बन जाएगा। तो परपेंडिकुलर अगर डाल दिया जाए तो ये क्या बन जाएगा, ये नॉर्मल यहाँ पर बन जाएगा। इसी को क्या बोला जाएगा, नॉर्मल बोला जाएगा। तो मेरे ख्याल से डेफिनेशन में कोई समस्या नहीं आना चाहिए इसमें कि इस पॉइंट पर जो टेंजेंट पर उस पॉइंट पर क्या होगा, परपेंडिकुलर होगा, उसे क्या बोला जाएगा, नॉर्मल बोला जाएगा। क्लियर।
अब क्वेश्चन यहाँ पर ये उठता है कि नॉर्मल का स्लोप क्या होगा। ये किसका था? स्लोप ऑफ टेंजेंट था, टेंजेंट। अब हमें निकालना है स्लोप ऑफ नॉर्मल। देखना कैसे निकालेंगे हम। इसके लिए कितने डिग्री का एंगल बन रहा था यहाँ पर एक्स एक्सिस के साथ में, कितने डिग्री बन रहा था? Theta degree. तो फिर इसके साथ में एक्स एक्सिस के साथ में कितना डिग्री का एंगल बनेगा? नाइन्टी प्लस थीटा बनेगा कि नहीं बनेगा, पहले तो ये समझ लेते हैं। देखिए बना के देखते हैं ना हम। ये हो गया, मान लिया जाए कि मैंने एक लाइन ड्रा की और यहाँ पर क्या किया मैंने, ये थीटा डिग्री का एंगल बनाया। अगर इस लाइन पर आप कहीं पर भी बनाओ, यहाँ पर बनाओ, यहाँ पर बनाओ, कहीं पर भी बनाओ, मान लिया जाए मैं यहाँ पर इस लाइन से परपेंडिकुलर एक लाइन ड्रा कर रहा हूँ। देखिए एक लाइन ड्रा कर रहा हूँ तो ये क्या हो गया, नाइन्टी डिग्री का एंगल हो गया। तो एक्स एक्सिस के साथ में पॉजिटिव डायरेक्शन में ये पूरा एंगल कितना हो जाएगा, नाइन्टी डिग्री, तो ये प्लस थीटा है। अगर मैं यहाँ पर भी ड्रा करूँ तो उससे क्या प्रॉब्लम है? जैसे अगर यहाँ पर थोड़ा सा ये डाउट हो सकता है कि सर यहाँ पर थोड़ी कर रहे हैं हम नॉर्मल, यहाँ थोड़ी बना रहे हैं, यहाँ बना रहे हैं, तो उससे क्या दिक्कत है भाई? जितना एक्स एक्सिस इस लाइन के साथ में यहाँ पर एंगल बनेगा उतना ही तो एंगल यहाँ पर बनेगा, क्योंकि दोनों लाइन क्या है, पैरेलल है। तो कहने का मतलब ये है कि यहाँ पर थीटा डिग्री का एंगल बन रहा है और इस, इसी लाइन पर अगर मैं परपेंडिकुलर डालूंगा तो नाइन्टी प्लस थीटा एंगल बनेगा। तो चेंज क्या होगा, ध्यान देगा देना इधर, d y by d x is equal to m is equal to, normal के लिए हम बात कर रहे हैं, नॉर्मल के लिए बात कर रहे हैं, m is equal to क्या हो जाएगा, टेन नाइन्टी प्लस थीटा और is equal to y minus y naught divided by x minus x naught. Ninety plus theta किस क्वाड्रेंट में रहेगा, ये सेकंड क्वाड्रेंट में चला जाएगा, जाएगा कि नहीं जाएगा सेकंड क्वाड्रेंट में? भाई थीटा अगर मान लिया या फर्स्ट क्वाड्रेंट में, अगर यहाँ से लेके यहाँ तक कितना है, थीटा है, नाइन्टी डिग्री है, और नाइन्टी के ऊपर अगर जाएगा नाइन्टी प्लस थीटा तो कौन से क्वाड्रेंट में चला जाएगा, सेकंड क्वाड्रेंट में। और सेकंड क्वाड्रेंट में टेन क्या होता है, नेगेटिव होता है, तो टेन नाइन्टी प्लस थीटा क्या हो जाएगा, तो क्या हो जाएगा cot minus cot cot theta, और इसको लिखा जा सकता है minus one by tan theta. देखिए अगर हम नॉर्मल का टेंजेंट अगर निकालते हैं तो क्या हो जाएगा, minus one divided by tan theta, या इसको बोल सकते हैं माइनस वन बाय एम बोल सकते हैं। बात क्लियर है? इसका मतलब इक्वेशन ऑफ नॉर्मल क्या हो जाएगी, equation equation of normal of normal y minus y naught, ध्यान देना इधर, is equal to, normal की बात कर रहे हैं तो नॉर्मल का स्लोप लिखना पड़ेगा ना। ये स्लोप किसका था, एम किसका था, टेंजेंट के लिए स्लोप था। नॉर्मल की बात करेंगे तो नॉर्मल का स्लोप क्या होता है, minus one divided by m होता है। तो ये हो जाएगा minus one divided by m और एक्स माइनस एक्स not, तो ये बन जाएगी इक्वेशन ऑफ नॉर्मल। अब एम क्या है, तो m d y by d x है। बात क्लियर है? मतलब मेरे ख्याल से यहाँ पर अभी तक हमें ये पता चला कि equation of tangent, equation of tangent ये होती है, इक्वेशन ऑफ नॉर्मल ये होती है। इक्वेशन ऑफ टेंजेंट की बात कर रहे हैं तो स्लोप क्या होगा, एम होगा, किसके लिए, टेंजेंट के लिए। और नॉर्मल की अगर बात करेंगे तो ये क्या हो जाएगा, minus one divided by m हो जाएगा, ठीक है। जहां पर एम की वैल्यू क्या है, d y by d x है। अच्छा, अब हमें क्वेश्चन किस टाइप से यहाँ पर पूछे जाएंगे, ठीक है, उसकी बात करते हैं। तो हमें ये बोला जाएगा कि जो find the equation of tangent, ठीक है, find the equation of tangent, और कोई फंक्शन दिया हुआ हुआ रहेगा फंक्शन ऑफ एक्स, और हमें बोला जाएगा at the point, at the point x naught और why not, इस टाइप से कोई पॉइंट हमें दिया हुआ रहेगा। हमें क्या करना होगा, इसका स्लोप निकालना होगा पहले तो। क्यों? क्योंकि इक्वेशन ऑफ टेंजेंट पूछा है, इसका मतलब एम की वैल्यू चाहिए हमें, तो स्लोप निकालना होगा। इसका मतलब इसका क्या करना होगा, Differentiation करना होगा, जिसको क्या बोलेंगे हम, स्लोप बोलेंगे। तो जो फंक्शन गिवन है उसका हम क्या करेंगे, Differentiation फाइंड कर लेंगे। किस पॉइंट पर बोला है, तो इस पॉइंट पर बोला है, तो इस पॉइंट पर एम की वैल्यू निकाल लेंगे, मतलब d y by d x, d y by d x की वैल्यू निकालेंगे एक्स not और why not पर, ठीक है। और ये जो भी फंक्शन आएगा उस फंक्शन को एक्स not या why not रहेगा तो why not रख देंगे, तो एम की वैल्यू हमारे पास आ जाएगी। मेरे ख्याल से यहाँ तक तो कोई प्रॉब्लम नहीं आना चाहिए, ठीक है, क्योंकि Differentiation तो हमने सिखाई है। खास करके मैं यहाँ पर ये भी बता दूं कि एप्लीकेशन ऑफ डेरिवेटिव पढ़ रहे हैं हम, तो एप्लीकेशन ऑफ डेरिवेटिव तभी पढ़ना है जब हमारा Differentiation बड़ा स्ट्रांग हो। स्ट्रांग हो मतलब आपने पूरे वीडियो देख लिए, पूरा सिलेबस देख लिया, आपने एडवांस लेवल की एक्सरसाइज देख ली और उसको बना के देखा। सबसे इंपॉर्टेंट है बना के देखा, ठीक है। आपने प्रैक्टिस कर ली, Differentiation पूरा कंप्लीट है, उसके बाद ही एप्लीकेशन ऑफ डेरिवेटिव को टच करना है। हर टाइम बताया मैंने, rate of change of quantity में भी हमने डिस्कशन किया था कि पहले Differentiation बहुत अच्छे से मालूम होना चाहिए। तो हमने यहाँ पर Differentiation ही किया, जो भी रूल हमने पढ़े उसके अकॉर्डिंग Differentiation किया और वो पॉइंट रखा, जो भी पॉइंट हमें गिवन है यहाँ पर वैल्यू रख दी, एक्स not और why not की वैल्यू गिवन ही है और ये अपना आंसर हो गया। इक्वेशन ऑफ नॉर्मल बोला जाए तो सेम काम यही करना है, एम की वैल्यू निकल जाना है माइनस वन बाई एम और एक्स माइनस एक्स not और वाई माइनस why not, और यहाँ पर वैल्यू रख देंगे, अपना काम हो जाएगा, ठीक है। एक तो क्वेश्चन ये हो गया कि कोई फंक्शन दिया हुआ है और किसी पॉइंट पर हमें क्या निकालना है, equation of tangent, equation of normal. Tangent में अगर मान लिया जाए कि कोई टेंजेंट है और वो क्या है, एक्स एक्सिस के पैरेलल है, पहले एक्स एक्सिस के पैरेलल हम यहाँ पर बोलते हैं, ठीक है, क्या है, एक्स एक्सिस के पैरेलल है।
कोई कर्व है और कर्व पर, इस कर्व पर मान लिया जाए कि कोई टेंजेंट है, यह इस पॉइंट पर क्या है, टेंजेंट है, तो इसकी इस टेंजेंट की इक्वेशन फाइंड करना है। और हमें क्या बोला है कि एक्स एक्सिस के पैरेलल है, तो स्लोप क्या होगा, स्लोप या d y by d x, d y by d x, या तो इसको क्या बोला जाता है, एम बोला जाता है। क्या होगा, टेन थीटा। एक्स एक्सिस के साथ में पॉजिटिव डायरेक्शन में कितने डिग्री का एंगल बनेगा, जीरो डिग्री का एंगल बनेगा। क्यों बनेगा भाई, एक्स एक्सिस के पैरेलल है तो एक्स एक्सिस आप कितना भी बढ़ा दो तो एक्स एक्सिस को तो कभी इंटरसेक्ट करेगा ही नहीं हो, और जब नहीं करेगा तो हम बोल सकते हैं कि एक्स एक्सिस के साथ में कितने डिग्री का एंगल बना, जीरो डिग्री का एंगल बना। और जब जीरो डिग्री का एंगल बना तो टेन टेन जीरो डिग्री और टेन जीरो डिग्री की वैल्यू क्या होती है, जीरो होती है। ओवरऑल हम बोल सकते हैं कि स्लोप क्या हो जाएगा इसका, जीरो हो जाएगा। क्लियर? क्यों होगा, क्यों? क्योंकि एक्स एक्सिस के साथ में जीरो डिग्री का एंगल बनेगा, जीरो डिग्री मतलब टेन जीरो डिग्री क्या हो जाएगा, वन हो जाएगा। अगर मान लिया जाए कि अगर वो एक्स एक्सिस के पैरेलल है तब इक्वेशन ऑफ टेंजेंट क्या होगी, equation of equation of tangent, equation of tangent, ध्यान देना इधर, इक्वेशन ऑफ टेंजेंट क्या होती है, y minus y naught is equal to slope क्या है, एम की वैल्यू क्या है, जीरो है, और into x minus x naught, और ये पूरा क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। तो y minus y naught is equal to zero, तो y is equal to क्या हो जाएगा, why not हो जाएगा। तो इक्वेशन ऑफ टेंजेंट क्या हो जाएगी, y is equal to y naught. ऐसे क्वेश्चन मिलेंगे, अभी हम एक्सरसाइज करेंगे, ठीक है भाई। बेसिक आपका पूरा क्लियर होना चाहिए तभी आपको एक्सरसाइज को टच करना है। अभी यहाँ पर अगर देखेंगे कि अगर मान लिया जाए वाई एक्सिस के पैरेलल है, टेंजेंट कैसा है, वाई एक्सिस के पैरेलल है। सपोज करें कि कोई कर्व है हमारे पास में, ध्यान देना इधर, कोई कर्व है इस प्रकार से और वाई एक्सिस के पैरेलल है टेंजेंट यहाँ पर बन रहा है। इसका मतलब एक्स एक्सिस के पॉजिटिव डायरेक्शन में कितने डिग्री का एंगल बन रहा है, नब्बे डिग्री का यहाँ पर एंगल बनते हुए नजर आ रहा है, नब्बे डिग्री का एंगल बन रहा है। जब नब्बे डिग्री का एंगल बनेगा तो स्लोप क्या होगा, यहाँ पर नब्बे डिग्री हो जाएगा, ठीक है। क्या हो जाएगा, टेन थीटा, या तो मैं यहाँ पर थीटा लिख देता हूँ, तो टेन नाइन्टी डिग्री और नाइन्टी डिग्री की वैल्यू क्या होती है, वन डिवाइडेड बाय जीरो, ठीक है ना, वन डिवाइडेड बाय जीरो, या तो not defined बोल दो। तो वन डिवाइडेड बाय जीरो जब होती है तो यहाँ पर वैल्यू रखेंगे हम, ये तो हो गया। सेकेंड कंडीशन डाल रहे हैं हम, y minus y naught is equal to m x minus x naught. ये पैरेलल की कंडीशन है और ये क्या परपेंडिकुलर की कंडीशन है, मतलब एक्स एक्सिस पर परपेंडिकुलर बोल दीजिए चाहे वाई एक्सिस के पैरेलल बोल दीजिए, दोनों की मीनिंग एक ही है, ठीक है ना। देखिए ये टेंजेंट है, एक्स एक्सिस के साथ में परपेंडिकुलर है, एक्स एक्सिस के साथ में पॉजिटिव डायरेक्शन में नाइन्टी डिग्री का एंगल, या तो वाई एक्सिस के पैरेलल है, दोनों की मीनिंग क्या होगी, एक जैसी होगी। वैल्यू रख के देखते हैं हम, y minus y naught is equal to one by zero x minus x naught. Zero का क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करेंगे तो क्या हो जाएगा, zero is equal to x minus x naught. इसका मतलब क्या हो जाएगा, x is equal to x minus x naught is equal to zero, यानी कि x is equal to क्या हो जाएगा, <coughs> एक्स not हो जाएगा। ये सेकंड कंडीशन। अगर <coughs> जो टेंजेंट है वो एक्स एक्सिस पर परपेंडिकुलर है तो x is equal to x naught होगा। अब एक्स not क्या है, यहाँ पर जो पॉइंट की बात की है एक्स not और why not रहेगा, ठीक है, इसकी इक्वेशन चाहिए हमें, तो जो एक्स not रहेगा जिस पॉइंट पर हमें बोला जाएगा, बस direct x is equal to, अगर मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन आता है तो इस पॉइंट पर अगर आप हमसे बोला कि मान लिया जाए कि ये पॉइंट क्या है वन कामा थ्री है, ठीक है, कोई कर्व है और उसका उस कर्व पर वन कामा थ्री पर हमें इक्वेशन ऑफ टेंजेंट फाइंड करना है। मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन देखने से ही तुरंत आंसर। वन वन कामा थ्री पर हमें क्या करना है, इक्वेशन ऑफ टेंजेंट निकालना है, और वो क्या है वाई एक्सिस के पैरेलल है, तो आप डायरेक्ट आंसर लिख सकते हैं एक्स is equal to, यहाँ पर एक्स की वैल्यू क्या है जिस पॉइंट पर निकालना है वन, तो x is equal to one क्या हो जाएगी, इक्वेशन ऑफ टेंजेंट हो जाएगी, ठीक है। अगर मान लिया जाए कि वाई एक्सिस के पैरेलल है, ये वाई एक्सिस के पैरेलल है, इसका पॉइंट सपोज करें कि zero point five comma one ये पॉइंट दिया हुआ है और इसकी इक्वेशन फाइंड करना है जो कि क्या है एक्स एक्सिस के पैरेलल है। बताना जरा इक्वेशन ऑफ टेंजेंट क्या होगा, एक्स एक्सिस के parallel y is equal to y naught, y is equal to y naught मतलब वन, ठीक है, तो y is equal to क्या हो जाएगा वन हो जाएगी इक्वेशन ऑफ टेंजेंट। क्लियर। अच्छा, अगर मान लिया जाए कि हमारे पास में <clears throat> दो टेंजेंट है और दोनों के बीच में कुछ एंगल है, ठीक है, दोनों के बीच में कोई एंगल हमें एंगल फाइंड करना है। देखिए फिर से और एक बार मान लिया जाए कि दो टेंजेंट है और एक टेंजेंट ने क्या किया, यहाँ पर थीटा डिग्री का एंगल बनाया और दूसरे दूसरे ने क्या किया फाइव फाइव डिग्री का, ये थीटा डिग्री का एंगल बनाया और एक क्या फाइव डिग्री का एंगल बनाया। तो हमें इनके दोनों के बीच का एंगल ये फाइंड करना है, साई कितना होगा, ठीक है। तो साई कितना होगा, तो ये इसका डायरेक्ट फार्मूला बनेगा tan psi is equal to, eleventh class में भी हमने इसको प्रूफ किया था, प्लस माइनस, इसकी भी हमें जरूरत पड़ सकती है m one minus m two divided by one plus m one m two, ठीक है, ये भी हमें प्रॉपर्टी मालूम होना चाहिए टेन टेंजेंट में। फिर से और एक बार, दो टेंजेंट है, कोई कर्व है, उसके क्या है, दो टेंजेंट है और दोनों टेंजेंट क्या है, एक ने थीटा डिग्री का एंगल बनाया, दूसरे ने क्या फाइव डिग्री का एंगल बनाया, ठीक है। और तो इनके दोनों के बीच में कितने डिग्री का एंगल होगा ये हमें अगर फाइंड करना है तो फार्मूला क्या बनेगा, टेन साई, साई मतलब इसके बीच का angle is equal to plus minus M one minus M two divided by one plus M one M two, ठीक है। मॉडुलस लगा हुआ है, इससे कोई टेंशन नहीं है, एम वन बड़ा हो चाहे एम टू बड़ा हो, अगर ये अंदर नेगेटिव भी आता है तो हम उसको क्या करेंगे, पॉजिटिव कंसीडर करेंगे और प्लस माइनस यहाँ पर लेके चलेंगे। क्लियर। अच्छा, अब क्वेश्चन और कैसा मिल सकता है हमें, मान लिया जाए कि एक कर्व है, ठीक है, और जो टेंजेंट है वो एक्स एक्सिस पर, टेंजेंट एक्स एक्सिस पर आ, इसके जो कोऑर्डिनेट है या एक्स एक्सिस पर क्या है, थ्री कामा जीरो, थ्री पर ये क्या करता है, इसको इंटरसेक्ट करता है, ठीक है। तब हमें इक्वेशन ऑफ टेंजेंट फाइंड करना है। तो ये मालूम होना चाहिए जब टेंजेंट क्या करता है, एक्स एक्सिस पर थ्री पर इंटरसेक्ट करता है, इसका मतलब यहाँ पर इस पॉइंट पर y की वैल्यू क्या होगी, जीरो होगी। अगर y axis पर किसी पॉइंट पर इंटरसेक्ट करता है तो यहाँ पर x की वैल्यू जीरो होगी, y axis पर तो जीरो कामा मान लिया जाए कि यहाँ पर b है, b point है y में, तो b zero comma b। तो आपको जब क्वेश्चन सॉल्व करेंगे तो इसकी हेल्प से काफ़ी कुछ आ, एक हिंट मिलेगी और इसकी हेल्प से हम इसकी इक्वेशन बड़े आसानी से फाइंड कर सकते हैं, ठीक है। तो इससे रिलेटेड हमें एक्सरसाइज में क्वेश्चन करना है। तो देखते हैं हम टेंजेंट एंड नॉर्मल के क्वेश्चंस और उसको सॉल्व करते हैं। Find the slope of tangent to the curve y is equal to three x raise to the power four minus four x at x is equal to four. क्या मीनिंग हुई उसकी? मान लिया जाए कोई कर्व हमें गिवन है तो इसका स्लोप निकालना हमें। अब स्लोप तो बहुत सारे हो गए, ठीक है। ये इस पॉइंट पर अलग स्लोप होगा क्योंकि यहाँ पर जो टेंजेंट रहेगा वो इसका स्लोप ये हो गया, यहाँ पर टच कर रहा मान लिया जाए, ये यहाँ पर अगर टेंजेंट खींचेंगे तो इसका स्लोप ये होगा। तो ऐसे कई सारे इनफाइनाइट नंबर ऑफ स्लोप इसके हो सकते हैं, अलग अलग पॉइंट पर इसके अलग अलग टेंजेंट हो गए और उसके स्लोप अलग अलग हो गए। लेकिन क्या बोला, x is equal to four पर, तो x is equal to one two three और फोर, ये x is equal to four पर स्लोप क्या होगा ये हमें यहाँ पर बताना है। क्लियर ना भाई? कर्व है, कर्व का टेंजेंट क्या होगा, तो टेंजेंट तो बहुत सारे हो गए, लेकिन exactly x is equal to four पर केवल एक ही टेंजेंट होगा और उस टेंजेंट का स्लोप क्या होगा तो हम बता सकते हैं। हमें मालूम है कि इसकी इक्वेशन क्या होती है, d y by d x, d y by d x मतलब Differentiation ऑफ जो कर्व दिया हुआ रहेगा उसमें y का x के रिस्पेक्ट Differentiation करना होगा, y is equal to function of x है। तो given given curve given curve क्या है, Y is equal to three x raise to the power four minus four x इतना गिवन है। इसका d y by d x निकालेंगे, मतलब differentiation with respect to x। Differentiation करेंगे तो x की पावर फोर है तो वो सामने जाएगी, तो कितना हो जाएगा फोर थ्री या ट्वेल्व और x raise to the power three minus इसका करेंगे तो क्या हो गया फोर और x का वन, और ये हो जाएगा इसका स्लोप। लेकिन किस पॉइंट पर, ये तो जनरल है, एट एनी पॉइंट, ठीक है ना। अब यहाँ पर x की वैल्यू अगर आप मान लिया जाए कि टू रखते हैं तो इस पॉइंट पर निकलेगा ये स्लोप, थ्री रखते हैं तो इस पॉइंट पर निकलेगा, फोर रखते हैं तो इस पॉइंट पर। हमें क्या बोला है, फोर पर बोला है, तो at x is equal to four, तो d y by d x और x is equal to four is equal to twelve और into four raise to the power three और माइनस फोर, और फोर कॉमन निकलेगा सिक्सटीन, ये सिक्सटीन हो गया, या, या तो लिख देता हूँ मैं twelve into sixteen minus one, और इसका मल्टीप्लिकेशन करेंगे तो क्या हो जाएगा थर्टी टू के टू बचा थ्री और सिक्सटीन सिक्सटीन और थ्री कितना हो गया नाइनटीन और माइनस वन, तो कितना हो गया four into one ninety one, और इसका मल्टीप्लिकेशन करेंगे तो फोर और थर्टी सिक्स थ्री और थ्री और फोर और थ्री कितना हो गया सेवन, तो d y by d x और x is equal to four पर कितना हो जाएगा seven hundred and sixty four. Slope बोला था तो हमने इसका स्लोप यहाँ पर निकाल दिया, ठीक है। और स्लोप निकालने का तरीका क्या होता है, उसका Differentiation कर देंगे, स्लोप निकल जाएगा। अगर इक्वेशन बोला जाता तो इक्वेशन क्या होती है, आ, फिर इसके लिए पॉइंट दिया जाता, जैसे इस पॉइंट पर निकालना है तो दोनों एक्स और वाई के कोऑर्डिनेट दिए जाते, और ये इसका फार्मूला क्या होता है, y minus y naught is equal to d y by d x और x minus x naught. X naught और why not की वैल्यू गिवन रहती है और हम इसमें d y by d x की वैल्यू रख देते हैं और एक्स not why not की वैल्यू रख देते हैं, तो इक्वेशन भी हमें इस टेंजेंट की इक्वेशन यहाँ पर फाइंड हो जाती है। देखेंगे हम next question number two. Find the slope of the tangent to the curve y is equal to this and x naught equal to two. X naught equal equal to two मतलब इस कर्व के लिए दिया हुआ है, क्योंकि x is equal to two हो जाएगा तो not defined हो जाएगा, इसलिए यहाँ पर इसके लिए कंडीशन यहाँ पर दी हुई है। At x is equal to ten, x is equal to ten पर हमें स्लोप निकालना है। एग्जैक्टली पिछले क्वेश्चन के जैसा ही क्वेश्चन हो गया, ठीक है ना। तो गिवन इक्वेशन ऑफ करो, गिवन इक्वेशन ऑफ कर्व क्या होगी, d y by d x sorry y is equal to x minus one divided by x minus two. अब इसका Differentiation करेंगे, differentiation with respect to x, differentiation with respect to two x, तो क्या हो जाएगा d y by d x. ध्यान देना इधर कितने फंक्शन है, दो फंक्शन है, फर्स्ट फंक्शन सेकंड फंक्शन। क्या होता है डिवीजन वाला फार्मूला लगेगा, quotient formula. Second function x minus two, हमेशा डिनोमिनेटर को सेकंड फंक्शन, न्यूमरेटर को फर्स्ट फंक्शन लिया जाता है। और हमें फार्मूला मालूम होना चाहिए था कि d by D x और u divided by we, क्या होता है formula, v d by d x और u minus u d by d x v और डिवाइडेड बाय we square. फिर से और एक बार इसको फर्स्ट फंक्शन लिया जाए, इसको सेकंड फंक्शन, तो second function differentiation of first function minus first function differentiation of second function divided by second का स्क्वायर। तो second function differentiation of first function x minus one minus first function x minus one और differentiation of second function x minus two और divided by whole divided by क्या होगा x minus two का whole square is equal to x minus two, इसका डिफरेंशिएशन करेंगे तो x का वन और वन का जीरो, तो मतलब वन हो गया, माइनस x minus one और इसका x का वन और टू का क्या हो गया जीरो हो गया, और divided by x minus two का होल स्क्वायर। देखिए x से तो x cancel हो गया और वन माइनस टू तो minus one, minus one divided by x minus two का होल स्क्वायर और d y by d x. अब at x is equal to कितने पर निकालना है, टेन पर निकालना है, तो at x is equal to ten, तो d y by d x is equal to minus one divided by ten minus two का होल स्क्वायर और is equal to minus one by eight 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 sixty four, और ये हो जाएगा इसका स्लोप इस पॉइंट पर टेन पर। तो बिल्कुल सिंपल से क्वेश्चन थे फर्स्ट सेकंड। अब देखेंगे हम नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थर्ड।